आज हम लोग बात करेंगे कि आप लोग 15 मिनट के अंदर अपनी बिजनेस website कैसे बना सकते हो WordPress के थ्रू अच्छी स्पीड के साथ में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. आज का एक ये ट्यूटोरियल video होने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगा कि WordPress के थ्रू हम लोग अपनी बिजनेस website को कैसे सेटअप कर सकते हैं। फ्री थीम्स का यूज़ होगा, फ्री plugins का यूज़ होगा, प्लस जो मेरा यहाँ पर फोकस रहेगा वो ये रहेगा कि उस पर स्पीड भी कैसे अचीव करी जा सके, कि उसकी स्पीड भी अच्छी होनी चाहिए, दिखना भी अच्छा होना चाहिए और बहुत ज़्यादा महंगी hosting का भी यहाँ पर हम लोग यूज़ नहीं करेंगे। सो, जिस hosting का आज हम लोग यूज़ करेंगे वो है Hostinger, और वो आज के इस video के स्पॉन्सर भी है। Hostinger एक affordable hosting service है, इसके बारे में मैं काफ़ी बातचीत कर चुका हूँ इस चैनल के ऊपर। इनके सर्वर्स सिंगापुर में भी है। तो आज हम लोग इंडियन पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि इंडिया में हमें यहाँ पे कितनी स्पीड मिलेगी अगर हम लोग सिंगापुर के सर्वर लेते हैं, एक अच्छी website बनाते हैं, एक अच्छी theme लेते हैं और लाइट स्पीड कैशे प्लगइन को क्या ट्यून करना पड़ेगा Hostinger के साथ में, वो सब कुछ आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा। नाउ यहाँ पर आपको basics पता होने चाहिए WordPress के, कुछ बहुत ही माइनर basics होते हैं जो आपको पता होने चाहिए, उससे ये वाला ट्यूटोरियल आपको फॉलो करना ईजी हो जाएगा। एंड मेरा मेन फोकस यहाँ पे WordPress नहीं रहेगा, बल्कि ये रहेगा कि स्पीड कैसे अचीव करी जाए, क्योंकि 2021 में स्पीड होना बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। Pagespeed Score जो रहता है गूगल का, उसको कैसे अचीव किया जाए, 90 प्लस Pagespeed Score को कैसे अचीव करें बिना किसी पेड प्लगइन का यूज़ करें, वो सब कुछ आज हम लोग देखेंगे इस video में। सो थैंक्स टू Hostinger जिन्होंने मुझे यहाँ पे स्पॉन्सर किया है इस ट्यूटोरियल video को बनाने के लिए। अगर आपको अच्छा लगे तो इसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। सो, मैं आपको बेसिक ओवरव्यू दे देता हूँ कि मैं आपको यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको एंड प्रोडक्ट बताऊंगा कि कैसी हमारी website बनेगी, देन WordPress को कैसे install करना है, theme कैसे install करनी है, लाइट स्पीड कैशे को कैसे ट्यून कर, ट्यून करना है, quik.cloud से कैसे कनेक्ट करना है, एंड एंड में उस website को आप लोग खुद कैसे एडिट कर सकते हैं। सो अब बिना किसी डिले के चलते हैं स्क्रीन के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमारा यहाँ पर एंड गोल क्या रहेगा। यहाँ पर मैंने Hostinger की एक hosting परचेज करी है, बिजनेस web hosting. इसके ऊपर हमने website बनाई है। कौन सी website है, वो जो फाइनल website रहेगी हमारी वो कुछ इस तरीके से दिखेगी। मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस कैसे बनाई है, कौन सी theme का यूज़ किया है, क्या क्या plugins यूज़ करे हैं। सब कुछ फ्री में है, free theme free plugin का एट प्रेजेंट हमने यूज़ किया है। जो इसका यूआरएल है वो है K P test hosting eight dot X Y Z. अभी फिलहाल ये इस डोमेन के ऊपर है। देन हमने यहाँ पे स्पीड स्कोर भी रन किया, उसको स्पीड के हिसाब से भी ऑप्टिमाइज़ किया है, जिसमें आपको यहाँ पर 90 अबव स्कोर मिलेगा, कभी 99, कभी 95, कभी 91, उसी के बीच में इसका स्कोर रहेगा। और जो इसकी लोडिंग स्पीड रहेगी वो रहेगी 893 एम एस के आसपास की। सो ये रहा हमारा एंड गोल। अब ये किस तरीके से website बनानी है वो मैं अभी आपको आगे बताता हूँ। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हमें परचेज़ कैसे करना है Hostinger से hosting को। उसके लिए मेरा एक ट्रेनिंग प्रोग्राम है, आप लोग चले जाएं। यहाँ पे मैंने फ्री प्रीव्यू लेसन्स क्रिएट करके रखे हैं।
तो बेस्ट प्लान कौन सा है, कैसे परचेज़ करना है, कौन कौन से स्टेप आते हैं, कौन सा सर्वर यहाँ पे सिलेक्ट करना है, ये सब फ्री प्रीव्यू लेसन से वो आप लोग देख सकते हैं। और अगर आपको मेरे ट्रेनिंग प्रोग्राम में एंट्री लेनी है तो उसके बारे में भी मैंने डिटेल में बताया है कि कैसे वो आपको मिलेगी। तो ये फ्री प्रीव्यू लेसन देख लीजिएगा, आपको पूरा आइडिया मिल जाएगा कि एग्जैक्टली कैसे परचेज़ करना है। या फिर अगर आपको ये नहीं देखना है तो फिर आप लोग ये वाला यूट्यूब वीडियो मेरा पहला वाला भी देख सकते हैं। इसमें भी मैंने यहाँ पे परचेज़ करके बताया कि एग्जैक्टली कौन से स्टेप्स यहाँ पर आपको फॉलो करने पड़ेंगे hosting को परचेज़ करने के लिए। अब अगर मैं यहाँ पर अपने प्लान की बात करूँ तो एट प्रेजेंट मेरे पास है यहाँ पर इसका business web hosting plan. So ये रहा मेरा बिजनेस प्लान। यहाँ पर जो मैं डोमेन नेम यूज़ कर रहा हूँ वो है K P test hosting eight dot X Y Z. अब यहाँ पर हम लोग सबसे पहले जाएंगे और इसमें WordPress को इंस्टॉल करेंगे। WordPress को इंस्टॉल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आपको ऑटो इंस्टॉलर को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, नीचे आ जाना है आपको। ऑटो इंस्टॉलर पे सिलेक्ट करने के बाद आपके पास ये सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। अगर पहले कुछ WordPress इंस्टॉलेशन है तो वो इसके ऊपर आ जाएगी, नहीं है तो यहाँ पे ब्लैंक रहेगा। नीचे से यहाँ पर आपको WordPress को सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर आपका ठीक है एडमिनिस्ट्रेशन पासवर्ड हम लोग यहाँ पे मैं अभी फ़िलहाल रैंडम जनरेट कर लेता हूँ। Website title business website on Hostinger, ठीक है। नीचे आ जाते हैं, नीचे आ जाते हैं। डेटाबेस पासवर्ड अगेन फ़िलहाल मैं यहाँ पर जो मेरा ये वाला पासवर्ड है मैं इसी को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर देता हूँ एंड then install. आपकी यहाँ पे WordPress इंस्टॉल हो जाएगी। एक बार आपको website विजिट करके देख लेना है कि इस तरह का पेज दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है। तो ये रही हमारा डिफॉल्ट WordPress इंस्टॉलेशन। अब हम लोग इसमें इंस्टॉल करेंगे एक थीम को। थीम को इंस्टॉल करने के लिए आप लोग जाए अपने Hostinger के एज पैनल पे, यहाँ पर हम लोग डैशबोर्ड पे जाएंगे अपनी website के। अब यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है एडिट website पे। जैसे आप लोग एडिट पे क्लिक करोगे ये आपको डायरेक्टली लॉगिन कर देगा आपकी WordPress website के ऊपर। सो यहाँ पर मेरे पास एक पॉपअप आ गया है, तो इसमें आप लोग गो बैक टू डैशबोर्ड कर देंगे। अभी कोई आपको सेटअप करने की ज़रूरत नहीं है, सब मैं आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो ये रहा मेरा डिफॉल्ट इंस्टॉलेशन। अब यहाँ पे इसने बहुत सारे plugins ऑटोमेटिकली इंस्टॉल कर दिए हैं, तो हम लोग यहाँ पे इन सारे plugins को डिसेबल कर देंगे। अभी हमें इन सब की रिक्वायरमेंट नहीं है तो मैं इन सबको यहाँ पे डीएक्टिवेट कर दूंगा। सिर्फ लाइट स्पीड कैशे प्लगइन रहेगा, बाकी सब यहाँ पर डीएक्टिवेट हो जाएंगे। शायद से आपको ये सारे plugins नहीं दिखे, शायद से इसमें से कुछ कुछ सिलेक्टेड ही दिखे, तो जो भी आपको दिखेंगे आप लोग सब उनको डीएक्टिवेट कर देना। सिर्फ लाइट स्पीड कैशे प्लगइन ही यहाँ पर रहेगा। चीज़ें क्लीन करने के बाद हम लोग सबसे पहले जाएंगे अपीयरेंस पे, थीम्स पे। यहाँ पर हम लोग ऐड न्यू करेंगे। जिस थीम का हम लोग यहाँ पे यूज़ करेंगे वो एक केडेंस। तो यहाँ पर मैं सर्च कर लेता हूँ उसको K A D E N C E. ये रही हमारी थीम, मैं यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। इसके बाद ये एक्टिवेट हो गई है और मुझे ये बोल रहा है कि मुझे यहाँ पे स्टार्टर टेम्पलेट्स को इंस्टॉल करना है, तो हम लोग यहाँ पे इंस्टॉल स्टार्टर टेम्पलेट्स कर लेंगे। तो अभी हमारे यहाँ पे स्टार्टर टेम्पलेट्स आ गई है, ये आपको अपीयरेंस में केडेंस के अंदर मिल जाएगी। अब हम लोग यहाँ पे बिल्डर में आप लोग ग्यूटनबर्ग को सिलेक्ट कर लीजिएगा। अब यहाँ पे हमारे पास काफ़ी सारी टेम्पलेट्स आ गई है। जिस टेम्पलेट का मैं यूज़ करूँगा इसके लिए वो रहेगी हमारी एजेंसी के लिए हम लोग यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। हाँ, this one looks good. Agency का हम लोग यहाँ पे यूज़ कर लेते हैं। ये रहेगी मेरी टेम्पलेट, इसका हम लोग यूज़ करेंगे। इस पर हम लोग एडिट भी कर सकते हैं। एडिट पे अभी हम लोग आगे आएंगे, क्या क्या चीज़ें आपको एडिट पे ध्यान देनी पड़ेगी। अभी मैं यहाँ पे फुल साइट पे क्लिक कर देता हूँ और केडेंस ब्लॉक ये मुझे इंस्टॉल करने को बोल रहा है, हम लोग इसको इंस्टॉल कर लेंगे। स्टार्ट इंपोर्टिंग। सो यहाँ पर ये इंपोर्ट हो गया है, फिनिश्ड, व्यू your website. ये रही मेरी website, मैं एक बार इसको यहाँ पे रिफ्रेश कर लेता हूँ।
तो ये रही यहाँ पर मेरी website, ये इंपोर्ट हो चुकी है, अच्छी दिख रही है, लेकिन अभी यहाँ पर आपको इसकी स्पीड अच्छी नहीं दिखेगी। तो अब इसकी स्पीड को कैसे ऑप्टिमाइज़ करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो स्पीड सेटिंग्स के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लाइट स्पीड कैशे प्लगइन को ट्यून इन करेंगे। लाइट स्पीड कैशे प्लगइन पे यहाँ पर आपको चले जाना है। अभी फ़िलहाल यहाँ पर मेरा कुछ ज़्यादा सेटअप नहीं है, एकदम डिफ़ॉल्ट सेटिंग्स पर है। तो यहाँ पर हम लोग सीधे मैं आपको इसकी सेटिंग्स इंपोर्ट करने के लिए दे दूंगा। आपको कुछ यहाँ पर अपने तरफ से ज़्यादा सेटिंग्स में अभी एट प्रेजेंट जाने की ज़रूरत नहीं है। इसमें कैसे सेटिंग्स करते हैं इसका मैं पहले वीडियो बना चुका हूँ, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। अभी फ़िलहाल यहाँ पर आप लोग सीधे वाली सेटिंग्स को इंपोर्ट कर लीजिए। सेटिंग्स आपको कहाँ मिलेगी, सेटिंग्स के लिए आपको नीचे एक लिंक मिलेगा, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना है एंड then वो सेटिंग्स आपके पास यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। एक बार आपके पास यहाँ पर सेटिंग्स आ गई, उसके बाद आपको टूल बॉक्स पे आ जाना है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट पे आ जाएंगे, देन चूज फाइल पे वाली फाइल को आपको सिलेक्ट कर लेना है जो डाउनलोड हुई है। इसके बाद हम लोग क्लिक करेंगे इंपोर्ट पे। इंपोर्ट करने के बाद आपकी सारी सेटिंग्स यहाँ पर अप्लाई हो जाएगी। इसके बाद आपको यहाँ पे ज़्यादा कुछ चेंज करने की रिक्वायरमेंट नहीं है, सारी कैशे सेटिंग्स यहाँ पर ऑटोमेटिकली आ गई है। इंपोर्ट करने के बाद एक बार हम लोग website को फिर से रिफ्रेश करके देख लेंगे कि कुछ ज़्यादा तो चेंजेस हुए नहीं है। ठीक है, इट इज़ लुकिंग गुड। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे जो दूसरा स्टेप करेंगे वो करेंगे quik.cloud को कनेक्ट। quik.cloud को कनेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे डैशबोर्ड पे आ जाना है, जनरल पे आ जाना है इसके। अब यहाँ पे हमें सबसे पहले चाहिए रहेगी इसकी डोमेन की, ये आपको फ्री में मिल जाएगी। यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे रिक्वेस्ट डोमेन की पर। तो डोमेन की रजिस्ट्रेशन होने के बाद यहाँ पर आपको पॉपअप आ जाएगा कि आपकी डोमेन की यहाँ पर अप्रूव हो चुकी है। इसके बाद हमें यहाँ पे चले जाना है quik.cloud के डैशबोर्ड पे। तो quik.cloud का कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा। मैंने अपना अकाउंट क्रिएट कर लिया है। यहाँ पर आप लोग फ्री में ईजिली अकाउंट क्रिएट कर पाओगे, कोई पेमेंट नहीं देनी है एट प्रेजेंट। Website भी यहाँ पर ऐड हो चुकी है K P test hosting eight dot X Y Z. अभी फिलहाल के लिए हम लोग यहाँ पे सी डी एन डिसेबल रखेंगे और बाकी ये तीन चीज़ें ऑटोमेटिकली आपकी ऑन हो जाएगी। अब हम लोग वापस जाएंगे और यहाँ पर हम लोग नीचे आ जाएंगे अपने plugins पे, इमेज ऑप्टिमाइजेशन पे। हमें यहाँ पर इसका मेन यूज़ करना है इमेज ऑप्टिमाइज़ करने के लिए। तो जैसे आप लोग quik.cloud से कनेक्ट कर लोगे, ऑटोमेटिकली इमेज रिक्वेस्ट करना यहाँ पे शुरू कर देगा। इसके बाद यहाँ पर आपको सिर्फ क्लिक कर देना है सेंड ऑप्टिमाइजेशन रिक्वेस्ट पे। तो अभी यहाँ पर आपको सिर्फ वेट करना है पंद्रह बीस मिनट या फिर आधे घंटे तक, कभी कभार इसमें टाइम भी लग जाता है, तो आधे एक घंटे तक आप लोग वेट कर लीजिए। उसके बाद ये आपकी सारी इमेजेस ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्कैन कर लेगा। तो यहाँ पर मेरी पूरी इमेजेस ऑप्टिमाइज हो गई है, दिख रहा है आपको, कॉन्ग्रेचुलेशंस ऑल रिक्वेस्टेड डन। अब यहाँ पर एक बार आप लोग मीडिया लाइब्रेरी में जाके चेक कर सकते हो कि ये सारी ऑप्टिमाइज हुई है कि नहीं हुई है, सबके वेब पी वर्जन्स क्रिएट हुए हैं कि नहीं हुए। जैसे ये सब यहाँ पे क्रिएट हो गए हैं, एल क्यू आई पी इसमें टाइम लगता है थोड़ा बहुत क्रिएट होने के लिए, एंड वेब पी वर्जन अभी इन सब के बचे हुए हैं, तो ये वेट टाइम क्रिएट हो जाएंगे। इसमें आपको यहाँ पे थोड़ा टाइम इसको छोड़ना पड़ेगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली ये सर्वर पर ही क्रिएट कर देता है। अब हम लोग यहाँ पे इसके Pagespeed Score रन करके देखते हैं। ये रहा मेरा यू आर एल, मैं यहाँ पे एनालाइज पे इसको डाल देता हूँ। एंड अभी फ़िलहाल हम लोग इस पेज को नहीं छोड़ के जाएंगे, नहीं तो फिर कुछ लोग बोलेंगे कि अ, मैंने गलत रिजल्ट्स बताए। बट ठीक है, देखते हैं यहाँ पर क्या स्कोर निकल के आता है। 90 प्लस ही आना चाहिए। हाँ जी हाँ, 91 हमारे पास आ चुका है, which is a decent score, काफ़ी अच्छा स्कोर है ये। और यहाँ पर ठीक है, कुछ इमेजेस है जो अभी तक यहाँ पे वेब पी पे कन्वर्ट नहीं हुई है, ठीक है, वो कन्वर्ट हो जाएगी। And it's a good score, above 90 is really a good score right now. एक बार फिर से मैं इसको यहाँ पे एनालाइज करके देखता हूँ और यहाँ पर स्पीड स्कोर पे हम लोग वापस चले जाएंगे।
हम देखते हैं अब क्या आता है, मतलब 90 के ऊपर ही मिलेगा आपको, कभी 91, कभी 95, कभी 90, तो उसी रेंज में रहेगा। अभी 98 बता दिया इसने, <laughs> सो दैट्स गुड। तो ये सारी चीज़ें इसमें चलती रहती है, 90 से 100 के बीच में आपको मिलता रहेगा। डेस्कटॉप पे it is 99 which is again very good, क्योंकि हमें यहाँ पे स्पीड चाहिए थी तो स्पीड के हिसाब से ही मैंने आपको ये पूरा बताया है, क्योंकि बिना स्पीड के आज के टाइम पे इतना ये काम का नहीं है। बैंगलोर पे भी हम लोग यहाँ पे टेस्ट करके देख लेते हैं, सेम website है। बैंगलोर पे क्या स्पीड हमें यहाँ पे मिल रही है, क्या इसका लोडिंग टाइम हमें मिल रहा है। हालांकि यहाँ पे मेरे सिंगापुर के सर्वर्स हैं, बट अभी हम लोग यहाँ पे इसको बैंगलोर इंडिया में इसका लोडिंग टेस्ट करके देखते हैं। तो यहाँ पर जो इसका लोड टाइम निकल के आया है वो है 893 एम एस, जो कि अंडर 1 सेकेंड है, जो कि काफ़ी अच्छा है कंसिडरिंग ये अच्छी खासी हमारी website है। के पी टेस्ट hosting 8, ये रही हमारी website में एक बार यहाँ पर इसको रिफ्रेश करके देख लेता हूँ सब यहाँ पे प्यार से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। हम लोग इसको एक बार इनकॉग्निटो विंडो में भी खोल लेते हैं। एंड ये रही हमारी website, it looks quite good and it is loading under 1 second. Home page, service section, फिर about, about us, nice nice nice. Services में क्या था, इट्स नाइस। ब्लॉग भी है यहाँ पर, सो ब्लॉग्स भी है। 5 कॉमन मिथ। सो स्पीड यहाँ पर हमें अच्छी मिल रही है, स्पीड के हिसाब से हमने इसको ऑप्टिमाइज़ कर लिया है। अब हम लोग बात करते हैं कि इसको एडिट कैसे करना है। अब इसको एडिट करने के लिए आप लोगों को आ जाना है ऑल पेजेस पे। हम लोग यहाँ पे इसको एडिट करेंगे ब्लॉक एडिटर का यूज़ करके। तो फिलहाल के लिए हम लोग यहाँ पर हमारे होम पेज को ही एडिट कर लेते हैं, या फिर सर्विस वाले पेज को हम लोग यहाँ पर एडिट कर लेते हैं। ये रहा हमारा सर्विस वाला पेज। एंड आपको थोड़ा बहुत बेसिक्स पता होने चाहिए WordPress के कि क्या पेजेस होते हैं, क्या ब्लॉक एडिटर होता है, कैसे मेन्यूज़ वगैरह सेट करने हैं, तो वो बेसिक चीज़ें आपको मिल जाएगी नेट के ऊपर। मैं उसमें ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, नहीं तो बहुत बड़ा video हो जाएगा ये। हमें बस ये देखना है कि हमारा जो पेज है वो अच्छे से सेटअप कैसे किया जाए और उसकी स्पीड भी साथ में कैसे मेंटेन रखा जाए। ये मेरा मेन पर्पस है आज का इस video का। तो ये रहा हमारा जो पेज है सर्विस का। अब अगर हमें यहाँ पे कुछ नीचे ऐड करना है, फॉर एग्जांपल ये रहा, ये आपका आखिरी कॉलम है, तो यहाँ पर हम लोग ऐड पे क्लिक करेंगे एंड then यहाँ पर आपके पास ब्लॉक्स आ जाएंगे, केडेंस ब्लॉक आ जाएगा यहाँ पर। इसके पास आपको कुछ टेम्पलेट्स भी मिल जाएगी इनकी, वो भी है यहाँ पर डिज़ाइन लाइब्रेरी पे। जैसे अगर मैं जाता हूँ तो यहाँ पर हमारे पास इसकी कुछ प्री डिफाइंड पहले से ही कुछ टेम्पलेट्स है केडेंस वालों की तरफ से ही, जो आपको फ्री में यहाँ पे मिल जाएगी। प्रो वर्जन इसके अलग है, फ्री वर्जन की ही पहले हम लोग बात करते हैं। तो सर्विस में ही मैं यहाँ पे देना चाहता हूँ एक प्राइसिंग का, तो मैं यहाँ पे सिलेक्ट कर सकता हूँ एंड then यहाँ पर ये मेरा प्राइसिंग का आ चुका है। इसी तरह से अगर आपको यहाँ पर कुछ हटाना है तो आप लोग इसको सिलेक्ट करके डिलीट कर सकते हो, वो सारे ऑप्शंस है आपके पास। जैसे पेज एडिटर काम करता है वैसे ही ये भी है। अगर आपको यहाँ पे कुछ टेक्स्ट चेंज करना है जस्ट उस पर क्लिक करो एंड then उसको चेंज कर दो। लेआउट चेंज करना है ठीक है, अगर उसकी इमेज वगैरह चेंज करनी है वो सब आप लोग यहाँ से राइट हैंड साइड से कर सकते हो। तो अब आपको यहाँ पे थोड़ा बहुत इसको एक्सप्लोर करना पड़ेगा कि ब्लॉक एडिटर पे कैसे काम करते हैं, कैसे इसको यहाँ पर एडिट वगैरह करना है।
फॉर एग्जांपल अब अगर मुझे यहाँ पर कुछ और ऐड करना है इसके नीचे, तो यहाँ तो मैं डिज़ाइन लाइब्रेरी से डायरेक्टली इंपोर्ट कर सकता हूँ, या मैं ऐड क्लिक करके कोई भी ब्लॉक यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे एक काउंटडाउन टाइमर भी डालना है एंड जो भी आप लोग एलिमेंट सेलेक्ट करोगे उसकी राइट हैंड साइड से आपको बेसिक सेटिंग्स के ऑप्शन मिल जाएंगे। अब जो एक चीज़ यहाँ पर इंपॉर्टेंट है वो ये है कि आप लोग यहाँ पे एलिमेंट्स वगैरह डाल लो फाइन, लेकिन जो भी आप लोग एलिमेंट्स डालो उसको डालने के बाद एक बार अपना Pagespeed Score ज़रूर अपडेट करके देखो कि क्या उस पर यहाँ पर कुछ इम्पैक्ट पड़ा है कि नहीं पड़ा है। अगर पड़ा है तो उसको रिमूव कर दो, वही plugins या फिर वही डिज़ाइन एलिमेंट्स डालो जिससे आपके Pagespeed Score को ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़े। हर चेंज करने के बाद अपने Pagespeed Score को यहाँ पे रन करके देखो, अगर वो 90 के ऊपर है तो फाइन, अगर नहीं है तो फिर उसको चेंज कर दो। इनफैक्ट अगर कोई आप लोग यहाँ पे प्लगइन वगैरह भी नया डालते हो तो आपको ये वाला प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। जी हाँ, मैं जानता हूँ ये थोड़ा मुश्किल है, लेकिन यही एक तरीका है बस ये इंश्योर करने का कि जो आपको स्पीड मिल रही है वो अच्छी है कि नहीं। अगर आपको केडेंस थीम के बारे में और जानना है या फिर उसको कस्टमाइज़ करना है तो इन ट्यूटोरियल्स का फॉलो करके आप लोग अपनी थीम को कस्टमाइज़ कर सकते हो। सो वेलकम बैक गाइज, अभी website लाइव है K P test hosting eight dot X Y Z के ऊपर। कब तक ये लाइव रहेगी उसकी मैं कुछ गारंटी नहीं दे सकता हूँ। अभी ये लाइव है, आप लोग खुद जाके चेकआउट करना चाहें तो चेकआउट कर सकते हैं। शायद से मैं डोमेन नेम उसका फ्यूचर में चेंज कर दूँ। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको थम्स अप ज़रूर दे दीजिएगा। एंड अगर आप लोग पहली बार यहाँ पर WordPress का यूज़ कर रहे हो तो उसके थोड़े basics देख लीजिएगा, वो आपको इंटरनेट पे इजीली मिल जाएंगे कि क्या होता है, पेजेस क्या होती है, थीम्स क्या होते हैं, मेन्यूज़ वगैरह कैसे सेटअप करने हैं। अगर आप लोग वो basics देख लोगे तो फिर इस ट्यूटोरियल को फॉलो करना आपके लिए ईजी हो जाएगा। मेरा मेन फोकस यहाँ पे स्पीड पे था। मैं ये बताना चाहता था कि भले ही आपके पास बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव hosting या plugins नहीं हो, फिर भी स्पीड्स को यहाँ पर अचीव किया जा सकता है। It's not about how much resources you have, it's more about what you are doing with the resources that you currently have. Golden statement है, याद रखना। So that's all for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.